कि है तो शो लेक्समें थे था टूजन में हड़ेट फॉर्मेशन में क्या होता बिसिकली जो हाइड़ेट फॉर्मेशन है वह नै्ट्रीन पेमिनी के ईलिमेंट कैसे कर दें इस तरीके से बनाते हैं इस तरीके का बनता है और जहां पर जो ए है वो सब लिए तो हईड़ेट कौन कॉन से हैं जैसे अमोणिया है ये स्तरी है एसबीस ठीय है और विए ट्रीज है है तो इस तरीके के हाइड्राइट न है और ये वाले जो है नाथ इनमें जो भी चीज़ अम लोग के इसकस करनेवाले हैं यह तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर और जो सबसे फेमस होता है वो होता है बॉइलिंग पॉइंट की दिस्कुशन पर आते हैं यहाँ बात करें तो वॉइलिंग पॉइंट को मैस् से रिलेटेड है तो बॉयलिंग पॉइंट के अंदर हम जिब घ्रते हैं कि जो boiling point है वो molecular mass से diet related होगा water water force related होगा और उसकी बज़े से क्या होगा यह molecular mass के जादा होगे लेकि यहाँ पर जो ammonia है ammonia का nitrogen atom hydrogen bonded होता है उसकी बज़े से क्या होगा इसका boiling point बढ़ जाता है लेकि इतना नहीं बढ़ता कि वो इन से आगे आ जाए ठीक है उसके बाद फिर से molecular mass का स्की क्या है जाएगा yegu stages 3 or ps three कि भुणा क्या चाहिए था र्यगृलर अडर जो मुना चाहिए था उसमें यह हो ना चाहिए था कि अमोनियाका जो boiling point हे वह क्या होना चाहिए वो इस तरह हो ना चाहिए था पैस तर्क सेत यह होना चायए था कि लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्यों नहीं हुआ एसा इसले नहीं हो पा रहा है तो यह दोनों जो आपको दिखाई दे रहा है और यह यह दिखाई दे रहा है यह आपको दिखाई दे रहा है यह आपका मॉलिक्लोर मास्क वेसे पर जो एना इस तरीके समलोग करेंगे ओके तो यह कर लो आपना इस तरीके से आप पड़ा इलेखाई है ना गामिकल कर्ला क्रापरटी जो रही है थाओ केमिकल प्रॉपर्टी सब्सक्राइब कर वेमिकल पर्बबर चीज़ों है संत ठीक है सांड में क्या प्राब्लम आ रही है सांड तो अच्छा कहसा है कि सांड में किसको इसां नुक्त आ रही है師ा प्राब्लम साउन तो सही हा रहे है सांग क्यापैस्टी इंक्रीज नहीं हो सकती है इतना ही होगा यहीं रहे हो तुम उतर अपना पडालो हाँ विश्मत मैटल है विश्मत टिपिकल मैटल बट हाइट्राइट के केस में अपने को ऐसा ही चलते जाना है जैसा यह बताया जाना है मेन इसा नहीं underwater यहाँ करेंगे आपने तो इसी आप लो लिखोगे और वह गर आप पॉनिन उखिरो डेठो आप कैसे चलता है, वह ना? डेटा आता है, वह देख लो, जो दुसरा तो प्रॉपरटी है, वह हमारा, वह है बॉनिन इंगल का डेटा है, ठीक है? वज़ित अगर आप ऐसे चलते हैं, नस्थी. प्रेस्ट प्रेस्ट पॉप के काम होने का वह रीजन कहां से आता है वह केमिकल बांडिंग से आता है यह पर नाइक पर कितना एक है तो लोन पर की बज़े से क्या होता है बांड एंगेल काम हो जाता है एक टॉट डीट नई लूटत नहीं होता है अब यहां पे जो यह सिट्वेशन हैं अगॉर्ट र्पोज रूल यहां iOS यहां पे bond is formed by bond is formed by by pure atomic orbitals, your atomic orbitals युट्यों इस फिर्टम्थ विस्टाओं था सब्सक्राइट या फिर्टी सब्सक्राइब रोन पेर ओफ एधर अफ एग्जिस्टन आड़ अग्जिस्टन वे आप इस्टीओ केमिकली इस्टीओ केमिकली इन एक्तिव एस उर्बिटल यहां पर यह सिचुछेशन नहीं है क्यों सार्थ हुगा जो लून पर होता है वो पर बैसिकली क्या होता है दोक बैस्टी देघ्स वर्बिटलेड उसमें रहता है है बतलब यहां पर लोन पेल यह जो लोन पेल यहां पेला प्रैण व चल pana और बाकि सब्करूण stepर में थोड़ा सब्सक्राइब है बाकि सब लू स्फटले बाकि सब्सक्रामें तोड़ा सा किसे हैं पर bon अग्वाई है यह पी जडड है तीन लग्टाउन हाँ पर हैं यह पहले हो तेरी असे करके क्षोटे को जाता है तेके अब त्री आपके अभी बनेगी जितनी अटामिक आई़ाटरोजन क kया होगी नेटरोजन की चार हैं ग नाम का नाम है इस का नाम के अएस पी दूंद उर्बिटर ये सारे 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 एस्पीत हैं अब इसमें जो SP3 hybrid orbitals हैं इन में हमको चार में चार orbitals में हमको केपने लग्टाउन रखने पांच दो यह तीन यह तो होगा क्या कि अपने को अपने को लोनकर बनके वह भी hybrid orbital में है समझना इस बात को यहीं पर कंसेप्ट वाला पार्ट है बड़ा इंपोरेंट पार्ट है यहां पर डाउट भी ले लेंगे आपके अब आपके सारे डाउट ले लूँगा इस पीकर भी आउन करके डाउट लेंगा लेकिन अभी आप इसको समझ बना पर देटेल में चला जाता हूं ताकि जब आप लेक्चर देखो कि यूट्यूब बना लेक्चर भी देख सेपते हो ब्रगोजून का पड़ावा आप सर्च कर लेना तो आपको दिख जाएगा अब बात करते हैं यहां पर कि आमोनिया में जो एनेच बॉंड है एनेच कि कि आपेया आपके है कि मीज़हांई तो हुगा हो यहां पर क्या समझ्व मे यह यह समाद मा रहा हैं यह कैसे बन रहे हैं आपको तीन थरी और और एक सफंपन survived बीच में बांड और जो लोन पे प्रेजंट है वो कहां पर प्रेजंट यहां पर प्रेजंट होने की बजह से जो इसमें पर्संटीज ऐस क्रेक्तर ने वाला है वह प्रसंट के शहां पर निखल के आएगा डेख्र, वह कितना आएगा , यहाँ पर फेंटยज स्के लिखा हुआ है , क्वेंटी फाहिफ पसेंटर 25 पसेंट नहीं हो जाएगी 25 पसेंट और यह वन जाएगऄrollo लिखा हुआ है यह बन जाएगा 25 पसेंट बात करते हैं पी एस तरी की तो पी एस तरी में क्या हो रहा है पी एस तरी में आप 3S2 3P3 कर रहे हूं तो आप S-Orbital के लक्टॉन को जो है ना और पी को आप ऐसे लिखोगे तो पी एक्स पीवाई और पीजट यह लिखोगे उसके बाद ड्रगोज कह रहा है कि यह मत करना इन दोनों को मिलाना मत इसके लिए मना कर रहा है कि आप हाइबिडाइशन मत करना एस और पी और के कि लिख सनी गरें कि ऑृविटल को ठीक है और लोग कैसा बना रहें देगे इवर आटॉमिक बना रहें देते हैं तो पिर आपका बना रहें तो तो फिर गए से बनेंगा बाँने को पुछ दिखकत नहीं है जो पी एस ऑर्बिटल होगी वह हैच एटम के वनने सुवरलेप पी वाई जो होगी और बैद पीज जोगी यशे करेंगी एक तरह से क्या होगा एक गॉंड एकस स्केलों एक बॉंड वाई एकस स्केलों एक पॉन एकस्केलों इक पॉनद जैस्स के लok जो S का electron था, वो तो पूरा का पूरा 100% S के पास ही रहा ना? I repeat, S orbital का electron है, वो 100% किसके पास रहा? वो S orbital के पास ही रह गया, और इसकी वज़े से क्या होगा? इसकी वज़े से यहाँ पर जो loan pair की बात हो रही है, loan pair में जो phosphorus का loan pair है, arsenic का loan pair है, एंटी मनी का loan pair है, विसमत का loan pair जो होगा, वो उसमें क्या होगा, उसके percentage S factor की value कितनी होगी, बोलो, वो होगी 100% इसी दिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, दास्त में, क्या लिखा है? The loan pair, फिर से पढ़ो, the loan pair of central atom exists in stereochemically inactive S orbital. S orbital is stereochemically inactive term बोला जाता है, क्यों? Spherical shape का होता है, कहीं से भी देखो, उसमें कोई फरक नहीं पड़ता, तो यह stereochemically कैसा होता है, inactive होता है, या आपके orientation में participate नहीं करता है, इसलिए क्या होगा, यह stereochemically inactive हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से आप अपनी copy में लिख लीजिए, कि यहाँ पर जो loan pair है, इन तीनों में जो loan pair है, यहाँ पर जो loan pair होगा, इन में जो loan pair होगा, उसमें percentage S character कितना आएगा, उन में percentage S character जो आएगा, वो 100% आएगा, पर जो निकल के आएगा, ठीक है, इन में जो percentage S character निकल के आ रहा होगा, वो कितना निकल के आ रहा होगा, वो 100% निकल के आएगा, मतला आप क्या कर सकते हो, आप ES3 है, ESS3 है, और SBS3 है, इनके जो loan pair है, ठीक है, इनके लों pair pure S orbital में ह है, have loan pair in pure S orbital, तो pure S orbital में होगे, जब pure S orbital में होगे, इसलिए क्या होगा, जो percentage S character होगा, इसलिए जो percentage S character होगा, वो 100% होगा, ठीक है, पर संटे स character होगा, वो 100% होगा, इस तरीके से यह रहता है, यहापर, तो ड्रगोजूल बाला पार्ट जो मैंने आपको समझा दिया है, य तो क्या डाउट है, देखलो आप लोगे ना, बता दो, इसमें, नोट कर लो इसको, S orbital के जो lone pair और SP3 hybridized orbital के lone pair मंतर यह है, कि जो S orbital का lone pair है, उसमें 100% S character है, और उसकी बज़े से वो spherical shape की, pure spherical shape की orbital में रहेगा, जिससे उसका nucleus के पास का जो distance है, वो कम रहेगा, nucleus का attraction force उस पर ज्यादा रहेगा, ठीक है? तो यह हैने वाला है, जब percentage S character जादा होता है, तो इसको आप लोग क्या करते हो, कि जो percentage S character है, उस percentage S character जादा होने की बज़े से, क्या रहता है, percentage S character जादा होने की बज़े से, हमारा जो donation capacity है, या loan pair का attract करने का जो power है, वो क्या हो जाता है? वो बढ़ जाता है, यहना, बढ़ जाता है, hybridized orbital के loan pair को donate करना आसाम होता है, है ना, hybridized orbital की बज़े से loan pair ज्यादा आसाम होता है, hybrid orbital वाला, सरसाइस की वज़े से angle ज्यादा होना चाहिए, नहीं, यह जो बताया जाता है, मतलब मेरे काल से पढ़ाया गया होगा आप लोगों को, कुछ लोग बता देते हैं, जो आप ऐसे जाते हो तो atomic size बढ़ता जा रहा है, angles होगा, ठीकिन उतना correct नहीं है, मतलब वो सही नहीं है, आप बेटर हैं, आप ड्रगोस दूल लगाईए, उसी को लगाईए, जादा बेटर रहेगा, ठीक है, यह जरूर कहा जाता है कि जब central atom का hybridization, सुनना, जो पढ़ाया जाता है chemical bonding मुझे मालूम है, कि central atom का hybridization, loan pair और terminal atom, अगर सेम है, central atom का hybridization, number of loan pair और terminal atom, जो bonded atom है, अगर वो स तो जैसे-जैसे क्या होगा, size बढ़ेगा, central atom का, वैसे-वैसे bond angle घटेगा, यह drugose rule का ही extension है, लेकिन drugose rule, especially कहां लगता है, nitrogen और oxygen family में लगता है, इसलिए क्या होगा, इसलिए यहाँ पर हम लोगों ने drugose rule की बात की, है ना, इसलिए हमने आपर drugose rule की बात की, वो ठीक है, उसकी बज़े से लोग बताते हैं, लेकिन ultimately जो reason है, वो यही है, कि reason क्या है, कि जैसे-जैसे आप नीथे जाते हो, size बढ़ता जाता है, वैसे-वैसे क्या होता है, hybridize करने की tendency क्या होती जाती है, वो कम होती जाती है, hybridization की tendency क्या होती है, वो कम होती चली जाती है, ऐसा कुछ है ठीक है चलिए आप बताइए हो गया है तक आंगे बढ़ें यहांसे पर संटेस्ट एक्टर क्या होता है यह भी बताना पड़ेगा के रुकों ओके कि अगर अगर कि मैं अपना फुल वॉलूम कर दिया है यह ना उसरी के सोगा पॉलिंगपॉइंट के बारे में अहां वाइलिंग पॉइंट के बारे में जो है ना हर्श वह डियपनेटली डॉमिनेट करता है ठिक है ना डॉमिन करेगा लेकिन इतना डॉमिनेट नहीं कर पाता है कि वो मॉलीगुलर वेट से जादा निकल जाए पूरा नहीं कर पाता है ना ना ने तो किया थोड़ा सा ही आगे आपाया जादा पूरा आगे नहीं आपाता है तो ध्यान रखना पड़ेगा तुमको बढ़ तो गया लेकिन इतना नहीं बढ़ा कि उसने तुम्हारा जो है ना ओर्डर को कम्प्रीट्ली नहीं बदला थोड़ा सा आगे आगया है ना है तो replenौत ऐसे तो कि गाउस के क्रता है तै doughnut बदूदित बदूद अर ट्रोकार तो है तो दौत बद्धर्टी. है ये नंता को जल ओड़ा और ऑक्सिजीन इनो फेमली में लगता है ऐ ना चुजा शेम बीमी में ही लिगता है तिक कि द्रगोस दूल चाहिना वो है उस तरीके से अच्छा बॉंड एंगिल की स्पेलिंग लिखी हुई है बॉंड एंगिल की स्पेलिंग लिख लिख लेना अगर गड़ात लिखी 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 कर लेना कि भी स्री का बॉंड एंगिल कंडेट नहीं था इसलिए मैंने लिखा नहीं है इसलिए ना कम हीोगा ना कोश्क्राइब लीखी पर है यह पॉंड एक लोल्सपे लोगा क्या कर रहा है इस बांड एंगल को डिस्टर्ब कर रहा है थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस आ जाएगा उसकी बज़े से ठीक है ऐसा कुछ हो रहा है दन चलिए यहां तक कम्टीट कर लिया आपने है ना गया है आपका कि आप है ओर में अफिकल ते पहले पुलके рах सब्सक्राइब करते है त सब्सक्राइब जो एना वह स्मॉल साइज का है और इसमोल साइस के होने की बज़े से जो एटम स्मॉल साइस के होते हैं उनमें हाइबिडाइशन की तंडेंशी ज्यादा होती है इसले उन्होंने हाइबिडाइशन कर लिया फास्पॉरस-ti- Haris गोड़एयशन कि टेन्सी लगाता कम होती जा ने है और जो bonded atom है उसकी electro negativity कम है कम है आप ड्रजोल में क Teresa का सटेटमेंट करना पढ़ना वह पूरा ड्रहौ would पढ़ाना पड़एगा थूई प्रॉ Luegoelf a signal प्रॉबलम आजाएगा रबोड illegal तो एकर लेस्स 2.1 से लेक्टोनेटी कम है तो क्या होगा तो जो है ना बॉंड जो फॉर्म्ड होगा वो अन हाइबरडाइज और से फॉर्म्ड होगा क्योंकि एक भार ध्यान दीजेगा कि जो पीसील 3 है वाँ p4 3 में नहीं माना जाएगा पीसील 3 में नहीं माना जाएगा कि प्यसी किसे में नहीं माना जाएगी ठीक है जॉनतव यह कौन है ठीकलाừ यह ना amonium नैक्टिड का क्या ब्लास्स करسा कर वा देंगे ब्लास्स तभी क्यों परेसाम हो रहे हो ना आने तो पढ़ा दूंगा है ना ठीक है करवा देंगे ब्लास ब्लास तब करवा देंगे ठीक है चेंज करते हो है एस और्बिटल में आप कुछ भी नहीं बदल सकते हैं एस और्बिटल का उर्येंटेशन वही का वही रहता है चाहिए तो आप जैसे यह है यह इसको ऐसे देखोगे यह दिखाई देगा तो यह ऐसा दिखाई देगा इस तरीके से तेक है और अगर आपको मै और पर फब्रच पड़ता नहीं है इसलिए विकम अगर्च एक पर्टिग्वर एंगेल पर क्या होंगी ओर यह दो गी लेकिन यह नहीं होगा यह नहीं होगा बहुत वीक हो यार तुम लोग मतलब जो है ना चैमस्टी के इंटुशन तो बिलकुल जो है ना डेवलप ही नहीं होते हैं आपके अंदर दीवलॉक औली फॉर पीवलॉक दीवलॉक टूरी एसे लिखोगे नाम भी पढ़ने में अधीवात है तो ना वो ना पूंधोजन यह सिति अप्टिकली इनक्टिमां सकते हैं ना टोजन फैंवली में और ऑप्सियन फैंवली में लगता है रगोजुल ना रगोजूल के बार लगता है तेके अगट है कि यार इक बाद बताओ आप कोई कह रहा है 100 परसंट का मतलब समझा दो जब वो एस और बिटल में है तो वह सुन है ना तो हम प्रसंट आप यहसे जिस रूम में बैठे हुए हो तो जिस रूम में बैठों उसमें हैं प्रसंट भी बैठे वह ना यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे जब आप S की 3 hybridize orbital कर रहे हो, तो 1S है और 3P है, तो S का कितना part आया, ऐसे आया, 1 बटे 4 इंटू 100, that becomes 25%, ऐसे आया, 4 orbital में से 1 orbital S का है, तो 1 बटे 4 इंटू क्या हो जागा, सो यह 25% आया, अब अगर 1 orbital में lone pair है, तो फिर क्या होगा, इन 4 में से 1 पे है न, तो क्या होगा, 100% ही आएगा, एक की S में ही है न, तो 100% ही आएगा, ठीक है, ठीक है, तो इस तरीके से रहने वाला है न, यहाद आएगा, ओके, चलो, यहाँ पे रोग, ठीक है, जाएगा अएगा मैं और एकॉवन झाँ अभाण यहाँ टो हॉगा है वाला हormु झाँ आएगा है जाएगा, गली कर्या उटीक रहाता है उत्वाभगा झाले कर Boss? कि नेक्स एडिंग लिखो गया आप लोग और यह हो गया ना ठीक है नेक्स लिखो आप बेसिक करेक्टर करूं कि ऐसे करेक्टर में क्या होगा बेसिक कर दर जाओं गयाँ वीज़ स्थ्री पी एसस्थ्री अस्थ्री और वी इस्थ्री पो एक तो यह बताते हैं लगाता ऐसा करके कौन सा बेसिक डेख रहे हैं नुश बेस देख रहे हैं इस तो यह जो लोन पियर है इसमें कितना है यह 25% एससे जादा हो जाता है जब करके लाते हैं और यहां पे जो लोन पर है तो जैसे ऐसे प्रसंटर बढ़ता है वैसे वैसे लोन पर का डोनेशन कम होता जाता है अब जब इधर से नीचे एक तो तरीका यह यह पहला मैंठड है जो कि एक तरीका और भी लोग समझाते हैं कि जैसे जैसे साइज बढ़ता जाता है जिस एक पर लोन पर है जैसे कि आपके पॉकेट में मालो अगर वन फाजन रुपे एक ही पॉकेट में रखे हैं तो कोई निकालेगा तो पूरा निकाल सकता है एक साथ ले जाएगा ठीक है लेकिन अगर अलग अलग पॉकेट में रखे होगा है तो क्या होगा किसी को देना भी मुस्केल है किसी को लेना भी मुस्केल है तो वैसे ही है कि अगर इलक्तॉन डिस्टिब्यूट हो गया बड़े सर्फेस पर बड़े सर्फेस पर डिस्टिब्यूट हो गया तो उसका डो परना जो रीजन है वो यह है कि as the size of central atom increases टेके न लूइस बेस करेक्टर क्या होगा डिक्रीज हो जाएगा तो मैं statement complete करता हूँ as the size of size of central atom central atom increases increases Lewis base Lewis base character decreases और यह सब जगे है यह सभी यह यहां नहीं है यह सभी जगे ऐसा होगा यह आप और निक पर आपको किसी भी तरीके का acid base character पढ़ाया जाएगा इसी तरीके से पढ़ाया जाता है तो यह आपको इस तरीके से complete हो जाएगा ना okay done चलिए note करो आगे बढ़ते हैं यह से ठीक है अमरीश कुमार इलक्टो इलक्टो निगेटिविटी को नहीं लगाते हैं भाई यार तो वोटम तुम्हों किसने मता दिया अप्टु वोटम तो इलक्टो निगेटिविटी को कभी उज नहीं कर दें अगर आपने यूज कर लिया तो पाफ है ना तो इस तरीके से क्या इलक्टो निगेटिविटी को लेकर नहीं आते हैं ऐसे बेस थियोरी के अंदर पढ़ाए नहीं गया एसे बेस थियोरी तुम लोगों को जी हो एसे बित्वरी अभी अब एसे बेस पढ़ा नहीं है वहां पर तू बताया जाता है कि आपको टॉप्टू बॉटम गार्टो निगेटिविटी का यूज नहीं करना है इलक्टो नेगेटिविटी टॉक्टु बॉटम यूज नहीं की जाती, कोई बात में, आप अभी लिखो, कभी मत यूज करना टॉक्टु बॉटम जब भी कोई आंसर कर रहे होगे, उसमें तुमने इलक्टो नेगेटिविटी का अगर यूज कर लिया तो पकेटे से जहां पर तुमने इल लिखा होगा वही से पैन रिख आख काट देगा पूरा आंसर। जाहं पर तुमने यूज पैन रिखा होगा अपर कद बात तुमने पाना कर लिखा होगा बुज करने में, यह मैंने बेशिखों हम आसें हुआ है एंड दिजिंग पावर है ना नेक्स एडिंग लिखो आप लोग और वो है थर्मल स्टेबिलिटी तो थर्मल स्टेबिल्टी में क्या होता है थर्मल स्टेबिल्टी में जैसे आप यह जाते हो आ थर्मल स्टेबिल्टी करता यह भी बिक्रीस करते है जो रीजन लेक्य कि एजड़ एज्ड़ स्टेबिल्ट्व लेंद्ध यह बॉन लेंद्ध और गॉललेंथ इसने ठीड इस एज बॉन्ड लेंध इसंवान लेंद्धि विवोण bond, energy, decreases and thermal stability, thermal stability also decreases, thermal stability also decreases, thermal stability also decreases, and I have talked about stereochemical inactive, stereochemical inactive is a very important term, stereochemical inactive is not a small term, stereochemical inactive is not a small term, stereochemical inactive is not a part, because you all know, you all know, chemical bonding has been studied, which people have been taught by the lone pair dipole moment participate, hear it, you all know, the lone pair will come to dipole moment participate, hear it, you all know, the lone pair dipole moment participate, hear it, pH 3 does not contribute to the lone pair dipole moment, when the lone pair तो stereochemically inactive s orbital होती है उसमें loan pair जो है ना PS3 का loan pair जो है ना वो dipole moment में participate नहीं करेगा क्योंकि वो stereochemically inactive s orbital में है या वहाँ पर बताया जाना चाहिए होगा मेरे साब से वहाँ पर use किया होगा ये language नहीं use किया तो आज सुन लो और यूट्यूब वाला जो लेक्चर है ड्रगोस डूल का जरूर देख लेना वेबसाइट पर भी पढ़ा होगा है देख लेना एक बार अच्छा लेक्चर बहुत अच्छा लेक्चर है देख लेना हाँ मैं बता रहा हो thermal stability तो अब क्या होगा as the data eh bond length increases bond energy decreases and thermal stability also degrees होता क्या है कि जैसे जैसे आप देख रहे हैं तो इसको break करना क्या होगा आसान होगा तो break करना जब आसान हो जाता है तो क्या हो जाता है आसान हो जाएगा तो क्या होगा का thermal stability कम हो जाएगा इस तरी करते हैं जाने है अश्चे बात करते हैं पोचिंग इंडस्ट्री में सरके बारे में बाते होती हैं और जादा बाते महीं होती हैं ना थिक है आपका थिक है प्लियर हो गया अपका थिक है प्लियर हो गया ओके ड़न हो गाद परंट ऑसे निस्ट्र करा profit के बारे में था यहाइट हो कि यह संटा प्सेआई परांट नहीं परफूर्ट को जानो सब्सक्राइबुकल military कि लिए viral नेक्स सेटिंग लिखो आप लोग और वो है रिडूसिंग पावर रिडूसिंग पावर है ना यह भी एक अच्छा और इंपॉर्डेंट कंसेप्ट है इसके बेसेट के हम लोग कुछ रियक्सन्स भी करने बाले हैं अभी आज क्लास में करेंगे और वो है रिडूसिंग कै और हम जाने वो है तो ओपर से नीचे जाने पर क्या होगा उपर से नीचे जाने पर ठीक है क्या होता है वरिम होगा और इसका ऑफ्रस्म उन्हें मितिस एक्स्पार वह ऐगा ए看看 is the as the EH EH bond length element for hydrogen के भीज़ का जो bond length बड़ेगा bond length increases bond length increases reducing power reducing power increases in case because because to get atomic hydrogen H atom for reduction for reduction become easy as bond energy decreases decreases down the group So, what is it? Basically, you have always thought about reducing power if we have a discussion about reducing power, then what is it? Basically, in reducing power in the discussion, one thing comes to mind is that there are two reducing agents, you have to understand the answer, which is H atom, one thing is metal, metal is exactly this way, such as NAH, this is reducing agent, because here H atom is minus 1, plus 1, sodium plus 1, this is ionic hydride, how do you call ionic hydride? So, do people know that this substance in your class has come to your class? LILH4 has come to your class, LILH4 has come to your class since the first class? Yes, it has come to your class, LILH4 has come, LILH4 has come, okay? So, you know that this reducing agent is not organic, absolutely, this is not the reducing agent, it is right, and this is a good reducing agent, why is it? Because it has to be connected with H atom, which is metal and the H atom of oxygen, अपनी बढ़ाएगा अपने आपको अप्सक्राइज करेगा दूसरों को रिडूस करेगा यह कैसे है यह कोपी में इनके बारे में कि यह जब रिड़क्शन करेंगे तो आइनिक हैटम से करेंगे है और सुन तो यह क्यों क्यों कि यह आइनिक हाइट्राइड है यह कैसे हाइट्राइड है यह कोवलेंट हाइड्राइड होते हैं वह रिड़क्शन किस से करते हैं वह रिड़क्शन करते हैं अटॉमिक हाइड्रोजन से क्या आपको कभी और निक केमस्ती में बताये गया है कि इसका जादा होता है और इसका कम होता है तो कम होने का जो रीजन है वो क्या है कि बोरॉन से जुड़ा हुआ है बोरॉन नॉन मेटल है नॉन मेटल से जुड़ा हुआ है तो जब भी नॉन मेटल से सुन लो नहीं पड़ा है सुन लो बहुत काम आएगा जो लोग आखरी में जब सारे डॉट जोड़ जाएंगे ना आपस में क्योंकि आपके बिखरे हुए डॉट्स हैं अलग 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 सब कुछ कर रहे हैं 11 में कुछ और था बैचल बर दे दुनिया वर का जानता हूं लेकिन आप इन चीजों को करते जाओ धीमें धीमें सारे डॉट्स जब जोड़ेंगे ना एक-एक करके ठीके ना वह आपको क्या करेगा वह अच्छा कंसेट बना देगा ठीक है तो यहाँ पे एन भी एच फॉर्ज होगा बोरॉंज होगा वह किस से जुड़ा समझना जब भी एच अटम नॉन मेटल से जुड़कर रिडूक्शन पर्फॉर्म करेगा तो अटॉमिक हाइडोजन से करेगा जब भी एच अटम मेटल से करेगा तो एच माइनस आइन से करेगा ओव्यस सी बात है एच माइनस आइन का रिडूसिंग पावर एच अटम से ज फोम ड़क शन प्रोसेस लिखो ऑनेक हैंद्रेंदर्वार्फॉर्च जुडर्वाइंड परफॉर्म अनुड हैंड जानते मात मैंतलस श्कुलणक इस्त पॉड्वरत स Better लिए नेसेंट अच्छा एक आप अच्छी लेंविज जानते हैं नेसेंट हाइडोजन यह नेसेंट हाइडोजन देगा ठीक है एच एटम अटॉमिक फॉर्म में देगा यह आयन के फॉर्म में देगा तो हमेशा ध्यान रखना कि किसी भी आयन का रियक्टिविटी उसके न्यूदल एटम से ज्यादा होता है ना तो आप लिख सकते हैं कोवलेंट हाइड्राइड परफॉर्म रेड़क्शन प्रॉसेस रेड़क्शन प्रॉसेस त्रू अटॉमिक हाइडोजन त्रूमिक हाइडो जब फशकता हरा है क्या अगर एच चैनल पे प्लस चार्ज आ रहा है क्या है वह this का रिए नगा यहां पर शमंदम आगेवा उगा ही लगातार आटोमिक हाइडोजन पो मिलन आटॉमिक हाइडोजन को गेन करना लगातार इजी होता जा रहा है क्यों क्यों क्युक्कि बॉन तो लगातार क्या होगा असानी से मिलता जाएगा तो क्या होगा पावर बढ़ती जाएगी ऐसा कुछ है ठीक है ठीक है ओके या जाएगा दन हो गया ठीक है चलिए इसलिए क्या होगा आप एक स्टेटमेंट लिकलो आपनी कॉप्य में तो आपने करी लिया है कि प्यस्थी जबैटर एडिए और डैना मोनिया प्यस्थी प्यस्थी इस एडिश्थी इस वेटर एड्र उल्यूसिंग एड्धि त्रीक है और यह पर आपको दिखरा होगा कि जबुल को पास करते हैं तो यह पर आपको दिख रहा होगा कि जब तो हम ammonia को पास करते हैं copper sulfate solution में, production perform नहीं होता है, because ammonia is a reducing agent, definitely it is a reducing agent, but it is a mind reducing agent. इसका जो reduction power है, वो क्या होता है? वो इससे कम होता है, बना कि इससे? pH 3 से, pH 3 का थुढ़ा ज्यादा है, जैसा कि हमने बताया, तो इसको जब copper sulfate से pass करते हैं, तो पहले यह phosphate बनाता है, और phosphate अगर pH 3 और पास किया है, तो जीरो तक देश सकता है, उसकी में reaction भी आपको लिखी है, कि finally copper 2 plus को pH 3 copper तक reduce कर सकता है, इना solution, इना solution reduce कर सकता है, कि finally silver nitrate को क्या करेगा, silver तक पहुचा सकता है, तो ag plus iron को भी क्या कर सकता है, ag plus iron को भी 0 तक ले जा सकता है, जो की ammonia नी ले जा पाता, क्योंकि ammonia के साथ, जब ag plus iron combine करता है तो आपको याद होगा इतना famous complex हमने बार बार बना आए अपनी class में इसको, तो complexation हो जाता है, समझे, complexation हो जाता है, reduce नहीं होता है, यह complex आपको याद होगा, कि silver के साथ, जब ammonia combine करता था, तो यह अला complex बनाता है, तो यह predictable है, तो अगर आप दिमाग में रखोगे चीजों को, examiner वगेरा इस सब लोग जो है ना, कैसे हो रहा है, कैसे हो रहा है, यह कुछ reactions आपकी दे रखी है, यह कहां पे दे रखी है, seat में PS3 में दी हुई है, और यह आपके page 13 पे दिय हुए है, तो ये भी एक reducing power का मैंने एक example दिया कुछ ही मैंने reaction भी बताई इसलिए आपको कि ताकि आप कर पाऊ इनको इसको note कर लो अब क्या क्या हो गया यहां पर melting point का जो order है वो देख लेता है इस तरही किसे चलिए note कर लो आप एक दो चीज और बची उनको देख लेते हैं फिर उसके बाद जो है ना हम लोग क्लास को और आप कंटिन्यू करेंगे कि अब और ग्यारसी थे खाकर दूद करेंगे परखेंगे ये आय ता नी अपने अंध मैं धोनिंब उसे अब यह इसमें यह जो CH4 है जो hydrocarbon है इसने कैसे reduce कर दिया? या तो पिर आप ऐसे माल लो कि भाई लो carbon minus 3 state में ऐसे कर लो है? कैसे बना लो? सुझरि, minus 4 state में carbon ऐसे कर लो तृक है, minus 4 state में है, ऐसे ही क्या हो रहा है? ऐसे ही यहाँ पर हो रहा है कि जो यह है प्रॉब्लम क्या है यह नहीं है आपका प्रॉब्लम क्या हो जाएगा कि सब्सक्राइब भी तो नायक्कोजन डाम म समें एक सर्फ यह पी तो नमबर में है यह लेकिन यह कॉपर सल्पेट को कॉपर में क्यों नहीं प्यार हो वह कैसे समझोगे यह मानस दी वाला यह भी मानस दी वाला तो ऑशिदेशन नंबर से नहीं समझा पाऊंगा ना यहां तो एक ही कंपाउंड था चलो ठीक है वाई मानस पोर में था लुएस्ट में था उसने क्या बन गया रिदूसिंग एजन बन गया उसने कॉपर आपसाइड को कॉपर आपसाइड को टेन आपसेड को इसमें भीज दिया यह पोलिंग पॉसस वह ज्यादा नहीं है तो कॉपर सलफेट को यहां नहीं भीज रहा है ठीक है वह कॉपर सलफेट को वह कॉपर सलफेट को कॉपर में नहीं भीज रहा है वह बेसिकली क्या कर रहा है इसके साथ कॉंप्लेक्स बना रहा है तो कॉंप्लेक्स बनाना भी तो अच्छी बात होती अच्छा खासा आपको क्या मिलता है के अफ का वैलू मिलता है यह बहुत बड़ा होता है और वेशन थर्मोडायमिक लिए को पॉस्बिल हो जाती है रेक्शन है ना ते इसलिए क्या होगा यहां पे इसने कॉम्प्लेक्स बना लिया तो हाउगी कें कंपेर नौ ऑक्सिदेशन समझे है कि आपको bond dissociation energy स्ब्जग है आपको bond energy की और जो आधर जोई न वहरका surg Exactly यहां पर वी टीन बॉंड है अब होगा क्या यहां पर जो बॉंड डिसोसेशन होता है वह ऐसे होगा एन बाहर आएगा तीन है जाहेगा यहां पर चाहेगा यहां पर जाएगा और एक लिए जो तो एटामिक हाईडूजन बन रहा है नेश्ट हाईडूजन का जुड़ना भी तो क्या कहलाता है रटक्सन कहलाता है तो H Ateam एक सब्सक्ष्टन से निकलके दूसरी जगे जाएगा ठेके ना तो H Ateam का निकलना भी क्या कहलाएगा H Ateam का निकलना मतलब Oxidation, तो H atom जब इसको छोड़ेगा, तो अपने आप ही क्या होगा, Phosphorus का होगा Oxidation, तो क्या होगा, इसका हो जाएगा, दूसरे का किसी का क्या करेगा, reduction करेगा, तो इस तरीके से क्या होगा, यह हो रहा है, तो यहाँ पे जो atomic hydrogen है, उसका निकलना आसान हो रहा है, क्यों हो र एक तरह से होता है, इसका Oxidation हो गया, इस तरीके से चलेगा, इस तरीके से चलेगा, यहाँ पे बनाया था, वो क्या बनाया था, यह बनाया था, Cu3, Cu2 बनाया था, तो copper से phosphorus को जुड़ने के लिए, copper से P atom को जुड़ने के लिए, P atom free तो हो, और free कैसा, अगर जल्दी free हो गया, तो बहुत अच्छी बात है, जल्दी free कैसे हो सकता है, जब बॉंड ब्रेक करो, बॉंड ब्रेक करणे में आपके energy कम लगे, क कम लगे तो जल्दी रेक्शन होगा, फास्ट होगा, इस तरीके से क्या होगा, PS3 का reducing power जो होता है, वो ammonia से जादा होता है, तो यह चीज़े मैं समझा रहा था, मेरे क्याल से अब इतना समझा दिया है, हो गया होगा, ठीक तक है, आगे समझ में, यहां तक, done? ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहां से, ठीक है, तो यहां से चलते हैं आगे, ठीक है, ठीक है, तीन से चार बार explain कर दिया, फिर भी पता नहीं, फिर भी side कि आ यहां से, मैं अन्मुट करवा रहा हो आपको आप बता दो क्या डाउट है, कर लो आप अन्मुट जिसको भी अन्मुट कर देंगे, जो एक नुसरे का पॉजीट होते हैं, रिडुसिंग एजेंट मतलब वो जो जो डिटूस करता है, पावर मतलब उसकी सक्ती टाकत, पुद करीदी वोला नहीं, reducing agent तो substance का नाम है ना जैसे कोई person है, जो LIC agent है तो उसका नाम है agent तो substance है, ammonia is a reducing agent PS3 is a reducing agent but ammonia and PS3 में PS3 का ज्यादा अच्छा power है अच्छा पावर है यह है reducing agent, compare को and two reducing agent उसमें क्या फरक्षी उसमें comparison में सकता reducing agent की पावर में comparison होता है sir, sir, और क्यूँ sir sir, PS3 में जब P double bond H मतला तूर जाते हैं PS3 में oxidize होने की दरियत अगे बिलाती होने तो अपना माइक बंद करो हां पूछो सर पीज़्टरी में बॉण्स तोड़ते हैं तो सर पीज़्टरी में बॉण्स यह बताया ना यह देख लो यह मैं बता देरो ना यह मैंने यह कंप्रीट कर दिया था और ऑड़र ऑड़ी कंप्रीट हो गया था आपकी कॉपी में मैल्टिंग पॉइंट का जो ऑडर उसमें अमोनिया को जो और सबसे जादा है वो इसलिए है क्योंकि अमोनिया के पास हाइड्रोजन मॉड्निंग होने की वजए से जो क्रिस्टल लैक्टिस बनेगा वी स्टॉंगर बनेगा क्योंकि म कॉम्पैक्ट में क्या में लैक्टिस बना रखता है कितना कॉम्पैक्ट उसके इसाफसे डिपन करेगा तो अन्म जो है जब आप स्ट्रिफाइ करोंगे तो आमोनिया की हारिन बॉर्टिंग के बारे में जो जाएगा ना वालिद पाइंट का रिवर्स अदर होगा जिसका ज् tentang ज्यादा होगा उसका वोल्ड उसका मोन चैनल को जाएगा तीक है और विसके बाहथ है समझा जा सुझां दिए मैं ले प्रहुडए सवले शुप इसंभी अधी जाट टीक है किस अचलत decl życieलोग या सुझा नाल पर पत के लोग दिस नें जिस बाहला धिए प्रिजन ने कया हाँ रिजन है जब भी जब भी मिडिल ऑक्सीडेशन नंबर होगी न बीच वाली फिच वाली है तो लोएस दुर दूर्ट अबर में अलिमेंट तो रिडियूसिंग एजन्ट हाईयस्ट में है तो ऑक्सीडाइजिजिंग एजन्ट है कोई भी ऐलिमेंट अपनी हाई अच्छिशन नमबर में है तो वो है क्या वह एक तरह से और पैसे डाइजिए निए गृट में है तो बाइजिए लिए टो आगे गाए हैं तो इस वाला गाए तो वह उपर भी जा सबस्टार जाएगा इस तो बोडिसे निए और इस वी जगह वाले हैं तो इस वह उपर निचे दोगे जा सकता है सब्सक्राइब कर दो क्या बात है कि कॉन कर दा था लो गुड़ो ठीक है खतम करें क्लास यहां पर पूछना था आपने आज की क्लास में प्रॉपर्टीस के जो एक्स्पिनेशन दिये सर वह एंसे आटी में भी लिखे हैं कहीं पर हां है एंसे आटीम कुछ मिल जाएंगा बिलकुल मिल जाएंगे बिल जाएंगे बिल जाएंगे बन लेंट पाले बगरा चुब बताया दे रा वो मिल जाएंगे अग्या खतम करें क्लास अग्या बोलो